तो लगातार लोकसभा चुनाव के नतीजों को बारे के बारे में हम आपको बता रहे हैं। बीजेपी को यूपी में बड़ा नुकसान हुआ है। Uttar Pradesh में बीजेपी की सीटें काफी कम होती हुई दिखाई दे रही है। 30 सीटों का बड़ा नुकसान Uttar Pradesh में बीजेपी को हुआ है। वहीं महाराष्ट्र में एनडीए को बड़ा झटका लगा है। सिर्फ 17 सीटों पर एनडीए दिखाई दे रहा है। उड़ीसा में एक सीट पर बीजेडी सिमटती हुई दिखाई दे रही है। उड़ीसा में बीजेपी को जबरदस्त फायदा हो रहा है। 19 सीटों पर बीजेपी आगे चल रही है। वहीं दिल्ली की सभी 7 सीटों पर बीजेपी बढ़त बनाए हुए है। और Uttar Pradesh से लेकिन बीजेपी के लिए अच्छी खबर नहीं आ रही है। वहां पर बीजेपी को 30 सीटों का नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये अंतर कई सीटों पर काफी ज्यादा है। लेकिन उड़ीसा से बीजेपी के लिए अच्छी खबर आ रही है, जहां पर बीजू जनता दल वहां पर सिर्फ एक सीट पर सिमटती हुई दिखाई दे रही है। एक बड़ी पार्टी वहां की है, वहां की बड़ी स्थानीय पार्टी, और लगातार नवीन पटनायक को लेकर जो बयान भी दिए जा रहे थे, कहीं ना कहीं वो काम होते हुए दिखाई दे रहे हैं कि बीजू जनता दल को नुकसान हो रहा है। लेकिन अमेठी से बीजेपी के लिए बिल्कुल अच्छी खबर नहीं है। स्मृति ईरानी पीछे चल रही हैं, किशोरी लाल शर्मा आगे चल रहे हैं, मैनपुरी से डिंपल यादव आगे चल रही है, आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव आगे चल रहे हैं, लेकिन निरहुआ पीछे। सुल्तानगंज से बीजेपी के बड़ी नेता मेनका गांधी पीछे चल रही हैं और अमेठी से बीजेपी के लिए ये काफी चौंकाने वाली खबर कि स्मृति ईरानी पीछे चल रही है, जयवीर सिंह मैनपुरी से पीछे चल रहे हैं, डिंपल यादव आगे चल रही हैं, आजमगढ़ से निरहुआ पीछे चल रहे हैं, धर्मेंद्र यादव वो आगे चल रहे हैं। तो Uttar Pradesh में बीजेपी को जिन सीटों का नुकसान हो रहा है उसमें सबसे बड़ी सीट अमेठी की सीट है। आजमगढ़ में बाई इलेक्शन निरहुआ जीते थे, लेकिन धर्मेंद्र यादव इस वक्त वहां से वो आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सुल्तानगंज से मेनका गांधी वो इस वक्त पीछे दिखाई दे रही हैं, वो आ, उनको इस वक्त उस सीट से नुकसान बीजेपी को होता हुआ दिखाई दे रहा है। मैनपुरी से डिंपल यादव पहले कई कुछ राउंड की काउंटिंग के बाद वो पीछे चल रही थी, एक बड़ा शौक वो समाजवादी पार्टी के लिए था, लेकिन जिस तरीके से अब कई राउंड की वोटिंग आगे काउंटिंग आगे होती जा रही है और वो आगे चल रही है। और कन्नौज से अखिलेश यादव आगे चल रहे हैं, सुब्रत पाठक पीछे चल रहे हैं। अखिलेश यादव चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, इस पर सस्पेंस आखिरी दिन तक बना हुआ था। अखिलेश यादव चुनाव लड़ेंगे इसकी घोषणा उसी दिन हुई जिस दिन उनको नामांकन दाखिल करना था। वो नामांकन दाखिल करने के लिए पहुंचे और कन्नौज जो गढ़ है समाजवादी पार्टी का, मैनपुरी जो गढ़ है समाजवादी पार्टी का, वो कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी अपना बचाते हुए दिखाई दे रही है और समाजवादी पार्टी बीजेपी से बढ़त बनाए हुए है। बीजेपी से आगे Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी चल रही है और अमेठी की सीट सबसे चौंकाने वाली सीट, जहां पर 2019 में स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को हरा दिया था, अंतर भी बड़ा था, राहुल गांधी वहां से चुनाव हार गए थे, लेकिन वायनाड से वो सांसद बन गए थे। लेकिन इस बार स्मृति ईरानी उस सीट को नहीं बचा पाई। तो शाम 7 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी दफ्तर जाएंगे।